हेलो फ्रेंड्स, गूड इबनिंग और वेलकम टू दा सक्सस केंद्रा, फ्रेंड्स देखे आज का जो सेशन है बिपेसी टी आर यी 3.0 यानि कि बिपेसी टीचर 3.0 जो नीव वेकंसी दोहजर चोविस माई हुई है, उसके लिए बड़ा ही इंपोर्टेंट सेशन है, आज इस सेशन में हम लोग बिपेसी टी आर यी 3.0 का जो एक्जाम 15 मार्च दोहजर चोविस को लिया गया था, जो पेपर रद कर दिया गया था, उसमें जितने भी मॉडर्न हिस्ट्री के प्रशन पूछे गया है, क्लास 125 और क्लास 628 का पेपर लिया गया था, 15 मार्च दोहजर 24 को, तो उसमें जितने भी मॉडर्न हिस्ट्री के प्रशन पूछे गया है, उन्हें सभी प्रशनों को आज हम लोग एक ही सेशन में कबर कर लेंगे, बड़ा ही इंपोर्टेंट सेशन रहने वाला है आपकी एक्जाम की दृष्टी कुन से, और देखे एक बार आप लोग प्रशन प्रशन पूछा हुआ है, और इसी प्रकार से अपने तयारी को continue रखिएगा, बड़ा ही इंपोर्टेंट सेशन है फ्रेंट्स, टीरी 4.0 वाले भी सेशन को ध्यान पुर्वक देखिएगा, एक बार सभी लोग जल्दी से सेशन को लाइक कर देजिए, और इसका ल आज इस सेशन में हम लोग BPSC TRE 3.0 का जो एकजाम 15 मार्च 2024 को लिया गया था, जो एकजाम रद कर दिया गया, और देखिए 15 मार्च 2024 को क्लास 125 और क्लास 628 का पेपर लिया गया था, और देखिए क्लास 125 और 628 में जेतने भी modern history के प्रशन पूछे हैं फ्रेंट्स, उनको सेशन में हम लोग डिसकस करने बाले हैं, बड़ा ही important सेशन है आपकी एकजाम की दृष्टी कुन से, देख लिजे, BPSC ने इस बार जो है TRE में किस प्रकार के प्रशन पूछे हैं, और उसी pattern पर अपनी तयारी को भी continue रखिएगा, चले शुरू करते हैं सेशन, एक बार स्वतंतरता को प्रतिबंधित कर दिया, एंसर सब को कमेंट करना है, और देखिए जो भी मैं explain करूंगा, उसको भी ध्यान पुर्वक जरूर सुनिएगा, इससे क्या होगा, कि एक प्रशन के साथ साथ आपकी दो से तीन प्रशन जो हैं कबर होते चलेंगे, अब यहां पर friends ध्यान दिजेगा, देखे 1878 इस्वी में, लौड लिटन ने भारतिये समाचार पत्र अधिनियम, यानि कि वर्नकियूलर प्रेस एक्ट पारित करके, भारतिये प्रेस की अस्थानिये भारतिये भासाओं में प्रकासित समाचार पत्रों पर कठोर प्रतिबंध लगा दिया, और इस कानून में यहाँ प्राधान किया गया था कि अगर किसी अकबार में कोई अपत्ती जनक चीजी छपती है, तो सरकार उसकी प्रेंटिंग प्रेस सहीत सारी समपत्ती जपत कर सकती है, तो यहाँ पर देखे 1878 राइट अंसर हो जाएगा, और देखे फ्रेंट्स 1882 में 1882 में लॉड रिपन ने, किसने लॉड रिपन ने जो है वर्नकिलर प्रेस एक्ट को समापत्त किया था, और देखे भारतिये प्रेस का मुक्ती दाता किसको कहा जाता है, यह भी प्रशन हो सकता है आपके एक्जाम में बन जाए, भारतिये प्रेस का मुक्ती दाता कहा जाता और देखे BPSC TRE 3.0 के लिए अब regular class चलेगा चैनल से जुड़ जाईए और अपने friends को भी बताईए जो हमने पिछली बार तयारी कराई हुई थी NCRT से और जो भी मैंने previous year का question करा हुआ था वहाँ से काफी सारे प्रशन इस बार BPSC TRE 3 में पूछे गये थे चले अगला प्रशन करेंगे friends, next question है हमारा देखे जालियावाला बाग नर संगहार की जाच हेतू गठित बॉर्डर inquiry committee यानि कि हंटर कमिटी में किस भारतियों को अस्थान मिला था अच्छा देखे जालियावाला बाग नर संगहार जो है यहां किस दिन हुआ था यहां भी प कि अध्यक्सता में एक Committee का अगठन किया था किस की अध्यक्सता में Lord Hunter की अध्यक्सता में जिसको कि हंटर committee कहा जाता है और इस Committee में पांच अंग्रेज और तीन भारतिय सदस्य थे तो यहां पर देखे गा सुल्तान अहम्मद लाल हरीलाल सीटऱबार Gosh पंडित जगत नरान ये तीनों थे इसलिए अप्शन डी राइट अंसर हो जाएगा एक से अधिक अच्छा फिर कॉंग्रेस ने जालिया वाला बाग हत्याकांड की जाज के लिए मदन मोहन मालविये के नत्रित्यों में एक आयोग निवक्त किया था और इसके अन्य सदस्यों में मोतिलाल नहरू और महत्मा गांधी जी भी थे ठीक है ना चले एक बार सभी लोग प्लीज सेशन को लाइक कर दीजिए देखे नेक्स्ट कोस्टन है कि प्रसिद करांतिकारी नेता चंद्रशेखर आजात के अनुरोध पर किसने दा फिलोस्पी अप बॉम यानि की बॉम कुस्तन हैं हमारा और NCRT से कल मैं क्लासेद स्टार्ट कर रहा हूं हिस्ट्री जोग्राफी पॉलिटी साइंस क्लास 6-12 के लिए ठीक है ना चले देखे अगला प्रशने की कामा गाटा मारू क्या था यहां पर क्या बना लिजेगा यह टाइपिंग एरर है कामा गाटा जो था यह एक जापानी जहाज था और इस जापानी जहाज को 1914 में 1914 में किसने किराय पर लिया था तो याद रखेंगे बाबा गुरुदत सिंग ने इसको किराय पर लिया था किलियर ना और जब यह जहाज जो है बजबज नामक बंद्रगाह जो कि आपका पसिम बंगाल में पड़ेगा वहां पर जब पहुंचा था बजबज पर तब उसकी तलासी ली गई थी और वहां पर जो है थोड़ा बहुत संघर्स भी हुआ था और इसमें 18 यात्री लगब बन सकता है चले अगला प्रशन करेंगे अब हम लोग कि जालिया वाला बाग निरिशन सत्याकांट किस दिन हुआ था दिन देखिए पूछा गया है तो 13 अप्राइल 1929 की अघटना है जैसे कि मैंने आपको अभी बताया है और यहां पर दिन पूछा गया है तो दिन कौन सा है तो वैसाखी के दिन यह हुआ था किस दिन हुआ था वैसाखी के दिन हुआ ठीक है चले उसका बाद नेक्ष्ट कोस्तन है कि आत्म सम्मान आंदोलन के पुरोधा कौन थे आत्म सम्मान आंदोलन के पुरोधा कौन थे चले सभी लोग एंसर कमेंट करिएगा कि आत्म सम्म ये आस्था के बिना एक नए सम्मग्र एव्म तर्क संगत समाज में परिवर्तित करना था ईबी रामास्वामी नाइकर के द्वारा वडस 1925 में आत्म सम्मान आंदोलन की सुरुवात तमिलाडू में की गई थी यह एक समतावादी आंदोलन था जिसने ब्रह्मन वादी आधिपत्य को तोड़ने का कारे किया था और समाज में पिछडे वर्गों और महिलाओं के लिए समान अधिकारों तथा तेलगू, तमिल, कर्नड और मलयालम, आधी, द्रविड भासाओं की पुनर उत्थान पर जोर दिया था तो यह आपका ईवी रामास्वामी नाइकर राइट अंसर हो जाएगा चले फ्रेंट्स, नेक्स्ट कोस्टन है हमारा कि 1873 में रचित पुस्तक गुलाम गिरी कि सधारना को निश्प्रभावी करती है अच्छा गुलाम गिरी जो है इसको लिखा किसने है गुलाम गिरी को लिखा है जोतीबा फूले ने महत्मा जोतिबा फुले ने इसको मराठी में लिखा था किस भासा में तुम मराठी में लिखा था ठीक है ने फ्रेंड्स और इसमें जाती ब्यवस्था की आलोचना करने के लिए सोलह भाग के निबंध और चार गितात्मक पदों का प्रयोग किया गया है तो यहां पर देखे निमन जाती बिभेद यहां पर राइट अंसर हो जाएगा नेक्स्ट कोस्टन करेंगे हम लोग कि हिंदुस्तान स्टेंडर्ड किसका समाचार पत्र है अब यहां पर ध्यान दीजेगा एक हिंदुस्तान टाइम्स हिंदुस्तान टाइम्स है और एक केवल हिंदुस्तान है जो कि मदन मोहनमालवीजी का है हिंदुस्तान टाइम्स या आपका सतीधनन्द सिनहा होगा अप्सन भी रैइट अंसर हो जाएगा अचछा अलहिलाल और अलबलग अबुलकलाम अजाज जी की है और लेडिमे आपको बताया था सौम प्रकास किसकी है सोम प्रकास सेंप्रकास चन्द्र विद्या सागर की है यह भी आप साथ साथ ध्यान रखेंगे मैं बिलकुल आपका समय वेश्ट नहीं करूंगा चलिए नेक्ष्ट कुस्चन की महात्मा गांधी ने चमपारन यात्रा किस वर्स में किया था महात्मा गांधी को याद होगा फ्रेंड्स काफी इंपोर्टेंट कोस्चन है 1917 में चंपारन सत्यागरा श्टार्ट किया था राजकुमार सुक्ल जी 1916 में लखनाव अधिवेशन में गांजी जी से मिले थे और गांजी जी के तरफ यहां की जो नील कृषक थे चंपारन की उनकी दूरदसा के यहां आपका उठा था लखनाव अधिवेशन में ठीक है नहीं से भी आप ध्यान रखेंगे चले 1942 में किसने भारत चोड़ों आंधुलों का अहवान किया था चले सभी लोग इसका अंसर कमेंट करिएगा देखे 8 अगस्त 1942 को महत्मा गांधी जी ने ब्रिटीश सासन को समा आंधुलन शुरू किया था गांधी जी ने ग्वालिया टैंक मैदान में अपने भासन में करव या मरो का हवान किया था जिसे अब अगस्त क्रांती मैदान के नाम से जाना जाता है और स्वतंतरता आंधुलन की ग्रेंड ओल्ड लेड़ी पड़ा ही इंपोर्टेंट है भारफ चोड़ो आंधुलन का नारा एक समाजवादी और ट्रेड इूनियन वादी युसूफ मेहर अलि के दवरा गढ़ा गया था यहां नारा जो था भारफ चोड़ो का यहां यूछ मेहर्त अली के दवराग गढ़ा धा ठीक है ना याद रखिएगा और मेहर अली जी ने साइमन गो बैक का भी नारा दिया था इससे भी आप ध्यान रखेंगे लेकिन अहवान किया था महात्मा गांदी जी ने ठीक है ना चलिए नेक्स्ट कुस्तन है कि अठारा सो संताउन की विद्रहों के मद्द नाना साहब ने अपने पेशवा यहां पर बिल्कुल को यें असर होगा पेशवा राइनसर हो जाएगा चले नेक्स्ट को सन्हेंगे। किसने या किनोह ने गल्ती से लेप्रिंफन की एर्ष्ट की हत्या किया ठाजो है यहां आपके जो चापेकर बंधू थे दामोदर और बालकृष्णी चापे कर इन्हों नहीं किया था कब किया था तो 1897 याद रखिएगा 1897 में ठीक है ना अप्सन नमर यहाँ पर बी राइट अंसर हो जाएगा अचा मदलनाल धिंगरा ने जो है गोल्डन टेंपल की चाभिया सौंपी गई थी बताएगे किस मुसलिम स्वतंतरता से नानी को भाई चारा और एकतादर्साने है तो गोल्डन टेंपल की चाभिया सौंपी गई थी ये कौन थे बड़ा ही important question नहीं है ये सारे के सारे BPSC TRE 3.0 में प्रशन पूछेगा है modern history हम लोग cover कर रहे हैं ठीक है ने फ्रेंट्स तो यह आपके सैफुदीन किचलु थे सैफुदीन किचलु आपको याद होगा डॉक्टर सत्पाल और सैफुदीन किचलु की व्रोध में एक सभा हुई थी और उसी सभा पर जनरल डायर ने गोलिया चलाई थी जालियवला लेनिन सांती पुरसकार 1922 में लेनिन सांती पुरसकार से सम्मानित होने वाले ये पहले भारतिये हैं सैफुदीन किचलु ये भी आप साथ साथ याद रखिएगा ठीक है ना चलिए अब अगला प्रशन करेंगे नेक्ष्ट कुस्टन है हमारा कि 21 अक्टूबर 1943 को किस अस् पर सुबास्चंदर वोस जी ने सुथंतर भारत की अंतरिम सरकार का गठन किया था तुनों ने किया था सिंगापूर में कहां पर सिंगापूर में किया था अगला प्रशन करेंगे नेक्ष्ट कोस्टन है कि इनमें से कौन वंदे मात्रम समाचार पत्र के संपादक थे अरविंद घोस यहां पर राइट अंसर हो जाएगा ठीक है ना चले ऑल इंडिया हरेजन संकिया स्थापना 1932 में किसके द्वरा किया था एक प्रशन तो वैसे भी आपका बन जाएगा कि ऑल इंडिया हरेजन संकिया स्थापना कप किया था तो याद रखिएगा 1932 में किसने किया था तो यह महत्मा गांधी जी ने किया था किसने किया था महत्मा गांधी जी ने किया था बड़ा ही इंपॉर्टेंट कुस्चन है ठीक है याद रखिएगा किसने किया था तो महत्मा गांधी जी ने किया था बहुत ही इंपॉर्टेंट कुस्चन है फ्रे इसे भी आप ध्यान रखिएगा ठीक है ना चलिए नेक्स्ट कुस्सन है कि कौनसी घटना सबसे पहले हुई थी कौनसी घटना इसमें से सबसे पहले हुई थी बताई राइट अंसर इसका क्या होगा चलिए भारत चुड़ो आंदोलन का प्रस्ताव जो है यह अगस्त 1922 की घ ठीक है और क्रिप्स मिसन का आगमन कब हुआ था तो यह घटना जो है यहप मार्च पर मार्ट 1922 की है ठीक है तो पहले कौन सी हो गई प्रश्ण बन सकता है तो क्रिप्स मिसन के समय वाइसराय लॉड लेनलीत को था कौन था फ्रेंस लॉड लेनलीत को था इसे भी आप याद रखेंगे कौन था लॉड लेनलीत को था ठीक है कि कॉंग्रेस एक बहुत सुक्सम्भाग यानि कि अलपसंख्यक अंग्रेजी में इसको माइनुरिटी बोलेंगे का परतिने देत्व करता है तो यह स्टेटमेंट लॉड डफरीन का था किसका था लॉड डफरीन का था इसी के समय जो है 1885 में भारती राश्टी कॉंग्रेस के अस्थापना भी होई थी क्लियर ना अचा एक स्टेटमेंट करजन का है जो बीपेशी टी आरी में पूछा जा चुका है यह स्टेटमेंट क्या है कि कॉंग्रेस अपनी पतन की और लड़ खाड़ा रही है और भारत में रहते हुए मेरी सबसे बड़ी इक्षा यानि कि महत मुझपरपुर बंकांड की बात करते हैं तो मुझपरपुर बंकांड के बारे में ध्यान से सुनिएगा प्रफुल चाकी और खुदिराम बोस थे इसमें सम्मिलित और देखे 30 अप्राइल 1908 को 30 अप्राइल 1908 को मुझपरपुर के जज किंग स्पोर्ट की हत्या का प्रयत कि सजादी गई थी 11 अगस्त 1908 को 11 अगस्त 1908 को खुदिराम बोस को फासी कि सजादी आ गया था और प्रफुल चाकी ने जो है आत्महत्या कर लिया थे इन्होंने इन्होंने आत्महत्या कर लिया था ठीक है तो यहां पर पुछा गया है कि फासी किसको दी गई थी तो खु याद रखेगा फ्रेंड्स और इनकी मिर्तिव जो हुई थी इनका देहांत जो हुआ था यह कब हुआ था तो अठारसों अंठावन में ठीक है बिहार में इन्हों ने जो है अठारसों संतावन की करांति का नत्रित्व किया था जगदीश पूर के थे याद रखेगा है बते राइट अंसर हो जाएगा तो यहां यहां पर हुआ राइट अंसर हो जाएगा यहां बंगाल आंदुलन के स्थापना हैं बेड़ डाज ने किया था कि लिएर ना याद रखेंगे किसी नहीं था हैं डाए इंपॉर्टेंट चुस्टन है चले अब अगला प्रक्श इसका क्या हो जाएगे बृतिन के प्रधानमंत्री क्लेमेंट एटली थे स्वतनतरता के समय यह प्रश्ण पुछा जाता है और क्लेमेंट एटली ने जो है हावस ऑफ कॉमन्स में वीच फरवरी 1947 को गोश्णा किया था 20 फरवरी 1947 को गोश्णा किया था कि ब्रिटिस जो है 30 जून 1948 के बाद सत्ता की जिम्यदारी जो भारती लोग है उन पर सौप देंगे ठीक है फ्रेंट्स याद रखेगा बड़ा ही 1947 को ये भी प्रश्ण बनेगा चार जुलाई 1947 को ठीक है और अठारा जुलाई 1947 को इसको अधिनियमित किया गया था ठीक है और पंदरा अगस्त 1947 को भारती स्वतंतरता अधिनियम लागू हुआ था तो इतने सारे पॉइंट्स में आपको बता रहा हूं चले अगला प्रश्ण कि किस वर्स बिहार को बंगाल से अलग किया गया था बिहार जो है बंगाल से अलग कब हुआ था और बिहार में उडिशा भी सम्मिलित था आपको याद है बंगाल का विभाजन 1905 में हुआ था बंगाल जो से अलग बिहार जो हुआ था कब हुआ था बिहार को बंगाल से अ दो हजार को यह सब पॉइंट आप याद रखिएगा चले फ्रेंट्स अगला प्रश्ण हमारा कि 1832-33 के मद्द कोल विद्रह का नत्रित्व किस ने किया था कोल विद्रह का नत्रित्व किस ने किया था चले बते राइट अंसर क्या हो जाएगा इसके नेता 7832-33 याद रखिएगा और इसके नेता बुदु भगत जोवा भगत जिंद्राय मानकी माधरा महत भी कह सकते हैं यह सब थे बुधु भगत, जोवा भगत, जिंद्राय, मानिकी, मादरा महतु ये सब थे ठीक है ना तो यहाँ पर इन में से कोई नहीं राइट अंसर होगा यहाँ पर दीके सीधु कानु जो थे ये संथाल विद्रो के नेता थे संथाल विद्रो अठारा सो पच्पन छप्पन में ठीक है ना चले फ्रेंट्स अगला प्रशन करेंगे हम लोग की निमनलिखित में से भारत छोड़ो आंदुलन 1942 का मुख्या कारण क्या था बताए सबी लोग अंसर कमेंट करिएगा भारत छोड़ो आंदुलन का मुख्या कारण क्या था देखिए एक तो आपका क्रिप्स मि युद्ध प्रियासों में लगा दिया गया और भारती अर्थिभास्ता पर इसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ा था तो यह आपका दोनों कारन थे कारन दोनों है इसके क्रिप्स मिशन के असफलता भी था और दूसरे भी शिजुद के जो हानिकारक प्रभाव थे प्रतिकूल प्रभाव थे ये भी था तो मेरे हिसाब से तो इसका ऑप्शन डी राइट एंसर हो जाएगा ओपर एक तुमें से एक से अधिक है ठीक है ना फ्रेंट्स चले उ मोडरन हिस्ट्री के प्रश्ण बीपेसी टी री 3.0 के एक्जाम में पुछे गया थे उनको मैंने कभर करा दिया प्लीज सेशन को लाइक करिए और इसको सेयर करिए डेली क्लासे जब चलेंगे आपके लिए चैनल से जूड जाईएगा